बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं SATTAR Studio. हम कर रहे हैं एट्थ क्लास की मैथ की exercise one point two. One point two का आज हमने तीसरा सवाल करना है। Show that if A B and C तीन सेट दिए गए, then A union intersection A union C, यानी जिस तरह ये दिए गए इस तरह इसको हमने साबित करना है, पड़ताल करनी है, इसकी वेरीफाई करना है। तो हम ले लेते हैं जिसकी left hand side A union B intersection C is equal to, सबसे पहले ए सेट लिखेंगे। सेट ए क्या है, A B C union comma, अब सेट बी लिखेंगे। बी क्या है, B D F. Set B B D F के बराबर है, B D F intersection set C लिखेंगे, A A F C, A F C comma. अब चूंकि पहले इंटरसेक्शन वाले दो सेट्स के अलांग जो है ना ब्रैकेट लगाई गई है, तो लिहाजा पहले इसका इंटरसेक्शन मालूम करेंगे, जो जवाब आएगा उसका इसके साथ यूनियन मालूम करेंगे। फिलहाल सेट ए को ऐसे लिखेंगे, ए बी सी यूनियन, अब इनका इंटरसेक्शन मालूम करेंगे। इंटरसेक्शन में क्या होता है, यानी कॉमन जो मुश्तरक है दोनों में वो एलिमेंट्स लिखने हैं। बी डी इसमें नहीं है और ए और सी इसमें नहीं है, तो लिहाजा सिर्फ और सिर्फ एक ही एलिमेंट एफ जो है वो कॉमन है। अब अब इनका हमने यूनियन लेना है। पहले इंटरसेक्शन दिया था, अब यूनियन लेना है। यूनियन में ए बी सी एफ दोनों के सारे एलिमेंट्स लिखने हैं, रिपीट भी नहीं करना। इसको सपोज मैं वन कह देता हूँ। Now right hand side is equal to A union B intersection A union C। तो पहले ब्रैकेट लगाकर ए यूनियन बी लिखते हैं। सेट ए क्या है, ए बी सी यूनियन, अब सेट बी लिखेंगे। सेट बी क्या है, B D F, B D F bracket intersection फिर ब्रैकेट भी यहाँ शुरू हो गई है, तो सेट ए लिखेंगे। सेट ए क्या है? A B C, A B C, फिर यूनियन सेट सी लिखेंगे। सेट सी क्या है? A F C, A F C, bracket बंद। अब पहले इन दोनों का यूनियन लेंगे, इनका भी यूनियन लेंगे, फिर उनका आपस में इंटरसेक्शन लेंगे। A union B, A union क्या है? A B C D F, A B C इसके तीनों आ गए हैं, B D F, B D F इसके भी तीनों इसमें आ गए हैं। इंटरसेक्शन, अब A B C F, A B C इसके तीनों आ गए, A F C, A F C इसके भी तीनों आ गए हैं, दोनों के यूनियन हो गया, आ गए हैं तीनों सारे सारे एलिमेंट्स। अब जो है इनका हमने इंटरसेक्शन ले लेना है। अब इंटरसेक्शन क्या होता है? जो कॉमन होते हैं, ए बी सी और F, A B C F, D इसमें तो है लेकिन इसमें नहीं है, इसलिए वो नहीं लिख सकते। इसको मैं टू लिखूंगा। अब देखें A B C F, A B C F from one and two दोनों बराबर है। Now from one and two, left hand side is equal to right hand side. Left hand side क्या है? A union B intersection C is equal to A union B intersection A union C, A union B intersection A union C. जी अब ये दोनों प्रूफ हो गए हैं, हैंस प्रूव्ड। चौथा सवाल है जी, show that if A is equal to zero का सेट है और बी जो है जीरो व वन का सेट है और सी जो है वो खाली सेट है। तो मालूम हमने क्या करना है, A union B intersection C, prove that A union B intersection C is equal to A union B intersection A union C, A union C। तो अब हम इसकी लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं जी। लेफ्ट हैंड साइड क्या है? A union B intersection C। तो सबसे पहले हम ए सेट लिखेंगे। सेट ए क्या है? जीरो, यूनियन फिर ब्रैकेट, अब सेट बी लिखेंगे। सेट बी के सेट बी क्या है? जीरो व वन, इंटरसेक्शन खाली सेट।
ब्रैकेट। अब इसका और इसके कॉमन लिखने हैं, इंटरसेक्शन लेना है। फिलहाल इसको हम ऐसे लिख लेंगे, जीरो को सेट को ए को यूनियन। अब इसमें और इसमें से कॉमन क्या है, खाली सेट कॉमन है, कुछ भी नहीं। अब इसका और इसका यूनियन लेंगे, जीरो और खाली सेट का, इसका यूनियन होगा जीरो, ये बन गया one. Now right hand side is equal to A union B intersection A union C. जी, तो ए यूनियन बी हम लेंगे पहले, सबसे पहले ब्रैकेट लगा देंगे, सेट ए लिखेंगे। सेट ए क्या है, जीरो का सेट, एक ही एलिमेंट है जीरो। यूनियन सेट बी लिखेंगे, जीरो वाओ वन का सेट। फिर इंटरसेक्शन ए क्या है, जीरो का सेट है, यूनियन सी क्या है, खाली सेट है। ऐसे इसका और इसका यूनियन ले लेंगे, इसका और इसका यूनियन क्या होगा, जीरो वाओ वन। इंटरसेक्शन, अब इनका यूनियन लेंगे तो जीरो, खाली सेट और जीरो का यूनियन जीरो का सेट जो बनेगा। अब इसका इंटरसेक्शन ले लेंगे। इंटरसेक्शन का क्या मतलब होता है, जो इनमें कॉमन है, जीरो कॉमन है, इसको मैं सपोज टू। अब देखें वन में क्या है, जीरो का सेट बन रहा है, और टू में क्या है, जीरो का सेट बन रहा है। Now from one and two left hand side is equal to right hand side के। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, A union B intersection C is equal to A union B intersection A union C, hence proved. जी जनाब, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरी अगली वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएंगे। इस तरह हमारे तमाम नोटिफिकेशंस आपको पहुंचती रहेंगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।